ये देखिए गाइस, आज हम ले करके आ गए हैं आप लोगों के लिए टेस्टी Healthy मूंग दाल की खिचड़ी, जो कि बच्चों को बिल्कुल पसंद नहीं आती, मगर इस तरह से बना करके खिलाएंगे ना बच्चों को तो वो पसंद आएगी। तो हेलो एवरीवन, आप सबका स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल Chhaya Mishra ki rasoi में। तो आप देख सकते हैं कि हम तब मतलब हमारे यहाँ हमारे बच्चे की और हमारे लगभग सभी फैमिली मेम्बर की तबीयत नहीं सही है, तो चलिए बनाते हैं मूंग दाल की खिचड़ी। तो देख सकते हैं हाफ कप बाउल ले लिया है मूंग दाल और हाफ बाउल ले लिया है हमने राइस, यानी चावल, जो नॉर्मल घर में चावल खाते हैं बस वही ले लिया है। अब इसको हम बनाएंगे। देखिए बराबर क्वांटिटी में लिया हुआ है। तो अब हम क्या करेंगे, एक बाउल में ये दोनों चीज़ों को डाल देंगे। आप चाहें तो अलग अलग भिगो सकते हैं, आ, हमने एक में ही भिगो दिया है। तो इसको हम आधा घंटे के लिए भिगो करके रख देंगे, जिससे कि ये हमारी खिचड़ी बहुत अच्छी और बहुत जल्दी सॉफ्ट बनेगी। तो इसे देखिए पहले हम दो से तीन पानी से धुल धुल देंगे अच्छे से। क्यों? क्योंकि जो दाल वगैरह में और पानी चावल वगैरह में जो लगा होता है ऊपर का कास्टिक चीज़ें, जो कि केमिकल वगैरह, वो सारा साफ़ हो जाएगा। ये देखिए अच्छे से ट्रांसपेरेंट पानी दिखने लगा है। अब इसको हम आधे घंटे के लिए भिगो कर रख देंगे। तो ये देखिए भीग गया अच्छे से, आप देख सकते हैं। और अब हम ये क्या करेंगे, देखिए इस तरह से तोड़ कर देखते हैं तो चावल भी अच्छे से टूट रहा है और दाल भी फूट टूट रही है। तो पानी निकाल देंगे और बनाने के प्रोसेस में चलते हैं। तो ये देख सकते हैं हमने अपना कुकर चढ़ा दिया है। इसमें डाल देंगे एक लैडल घी, छोटा लैडल है, बहुत बड़ा नहीं है। अगर नॉर्मल खाने वाली चम्मच देखी जाए तो दो स्पून घी डाला है इसमें हमने। अब इसमें हम डालेंगे ज़ीरा, ये देखिए एक स्पून, क्योंकि पेट के लिए ज़ीरा भी बहुत अच्छा होता है। और अब इसमें डाल देंगे हींग हाफ स्पून, थोड़ा सा हींग इसमें ज़्यादा ही डालेंगे। देखिए इस तरह से हम बनाएंगे ना तैड़ी खिचड़ी, जो कि आपको दोबारा छौंक लगाने तक की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, इतना अच्छे से बन कर आएगी। तो ये डाल दिया है कलर के लिए हल्दी हाफ स्पून। इसको मिक्स कर लेंगे, फ्लेम को धीमा ही रखेंगे। अब इसमें डाल देंगे राइस अपने। राइस डालने के बाद में इसमें और इंग्रेडिएंट ऐड करेंगे। तो देख सकते हैं अब जितना हमने दाल और चावल लिया था उसका ठीक चार गुना पानी हमने लिया हुआ है, यानी चावल और दाल मिला करके लगभग एक कटोरी हुआ था, एक बाउल, हाफ हाफ बाउल था। तो अब हम इसमें चार बाउल डाल देंगे पानी। देखिए वैसे तो आप अपने हिसाब से ठीक कर सकते हैं, ठीक है पतली है, मतलब गाढ़ी और पतली अपने हिसाब से बना सकते हैं, मगर हमने अपनी जिस हिसाब से हमने बनाया था बस उसी हिसाब से हमने आपको पानी की क्वांटिटी बताई है, ठीक है। तो इसमें हमने चार बाउल पानी डाल दिया है। अब इसमें थोड़े से इंग्रेडिएंट और डाल देंगे जिससे कि बच्चों को खाने में टेस्टी लगे। तो ये देखिए घी थोड़ा सा ऊपर से डाल देंगे जिससे कि दाल हमारी जो पानी है ऊपर ना आए। और इस तरह से हम लगा देंगे इसमें थोड़ा सा कुकर में इस तरह से घी लगा देंगे जिससे ये भी बाहर ना निकले। और अब इसमें हम डाल देंगे, देखिए नॉर्मल आप वाइट नमक भी ले सकते हैं, मगर हमने यहाँ पर काला नमक लिया है टेस्ट के हिसाब से, जो कि पेट के लिए सही होगा। और अब ये डाल दिया चाट मसाला। देखिए चाट मसाला में आ, काली मिर्च भी होती है, थोड़ा सा तीखापन भी होता है और खट्टापन भी होता है, इसलिए हमने यहाँ पर चाट मसाला ऐड किया हुआ है।
ज़्यादा खट्टा पसंद करते हो तो आप अमचूर पाउडर भी डाल सकते हैं। और आप देखिए इसको हमने बंद कर दिया है कुकर को। तो अब क्या है, हाई फ्लेम पर हम एक सीटी लेंगे अपने चावल में। देखिए नॉर्मल चावल बनाते हैं तो एक ही सीटी में कुक हो जाता है, मगर हम हाई फ्लेम पर लेंगे एक सीटी और लो फ्लेम पर लेंगे दो सीटी, यानी टोटल तीन सीटियाँ लेंगे, जिससे कि चावल हमारे बढ़िया से गल जाएंगे। तो देखिए सीटी निकल चुकी है, चावल बहुत अच्छे से कुक हो चुके हैं, देख सकते हैं। और जिस हिसाब से, जिस थिकनेस के साथ हमें चाहिए थी तहड़ी खिचड़ी, उसी हिसाब से ये बन गई है। आप इसे तहड़ी या खिचड़ी कुछ भी बोल सकते हैं। हमारे यहाँ बच्चा हमारा तहड़ी ही बोलता है, क्योंकि खिचड़ी कहने से वो नहीं खाएगा इसलिए। तो चलिए देखिए हम थाली लगाने जा रहे हैं अपने बच्चे के लिए। जैसा कि पता है आप लोगों को कि छोटे बच्चे की अगर तबीयत ख़राब हो ना तो उसको सिर्फ और सिर्फ माँ चाहिए होती है, और हमारा बच्चा है जो सिक्स साल का है, तो जब उसकी तबीयत ख़राब होती है तो उसको हम ही चाहिए होते हैं। तो इसलिए वीडियो वगैरह शूट कर पाना थोड़ा सा मुश्किल हो रहा है, तो प्लीज़ सपोर्ट करिएगा। तो ये देखिए अब इसमें हमने डाल दिया है हरा धनिया, टमाटर और इमली की चटनी, जो कि हमने आपको बताई है बनाना। तो अगर बड़े लोगों को सर्व करते हैं तो आप प्याज और मिर्च भी रख सकते हैं, नींबू रख सकते हैं। तो I hope आपको ये छोटी सी रेसिपी हमारी अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी है तो प्लीज़ लाइक करिएगा और सब्सक्राइब करिएगा। देखिए हमने इसमें थोड़ा सा घी भी ऐड कर दिया है। तो प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आप लोगों को ये रेसिपी कैसी लगी। Thank.